वेलकम टू आर चैनल क्लास चैप्टर आज हम पढ़ाएंगे सब्जेक्ट है हमारा एंसरी मैथ्स टोपिक होगा हमारा प्रोबैबिलिटी ठीक है जिसे हिंदी में बोलते है प्राइक ता इसे इंग्रिश में एक्सपेक्टेक्शन के नम से भी बुलाते हैं ठीक है इसका बह इवाईड बाइट टॉ तर्टल इस नाम से भी ओला ज कते हैं आहिए देखते हैं इसमें कोशन देर यह है एक बच्चा है एस डाय फूसित setzen में एक बच्चि कोशन ऐरा है में एक बच्छे में बर टाइक पर तालो एंध खेलते है एसमें उसमें क्या शोग रहा डाय में A, B, C, D, E, A वो बच्चा जैसे खेलता तो यह वड़ाते हैं ठीक है तो कोशन क्या कहा रहा है कि उसमें दिखा देता है A, B, C, D अब इसमें लिखा The die is thrown क्या रहा है डाय को फैक कर जाता है Once एक बार ठीक है अब यह बताईए जब die is को हम जो है वो getting die को तो कोशन में ही कह रहा है कि A कितनी बार आएगा ठीक है, D कितनी बार आएगा तो हमें probability किसकी निकाल नहीं है probability of A की हमें probability किसकी निकाल नहीं probability of A ठीक है, formula कह रहाएगा वह ही है, favorable divided by total अब यह देखे, इसमें digit कितनी है total 1, 2, 3, 4, 5, 6 कितनी है इसमें, 6 है तो यहां लेखेंगे 6 ठीक है, divide by अब देखे, ओपर क्या हैगा कोशन में लेकावा A कोशन में जो बच्चा है, जो die है वो die से खेला बच्चा तो उसमें A कितनी बच्चा है कितनी होगे कोशन में, 2 तो उसका आज़ाएगा 2 by 6 अब 2, 1, 2, 3, 6 तो answer कितना है, 1 by 3 ठीक है, एक तोमाहाँ यह answer रहा कोशन में उसी को कोशन में कह रहा है कि कोशन में D जो है, वो कितनी बच्चा है तो इसमें दी नहीं है इसमें दी है एक एरभ और कहीं दी नहीं है तो वन बाइ तो यह हमारा क्या था प्रब्लाविटी ओप डी का आंसर ठीक है नैस्ट कोशन देखते हैं कोशन में एक रुपे का सिक्का तीन बार ठीक है उच्छाला जाता है एंड तो सिंग इट आउसकम इच टाइम हनी विंस इफ ओल त्री कोशन में के कहरा हनी जीत जाता है अगर सारे जो सिक्के होंगे गी ता सेम रिजल्ड अगर रिजल्ड में सारे जीत जोंगी वह एक्स जैसी आएंगी तो हनी जीत जाएगा ठीक है that is three head या तो question में head आड़ आड़ आए ठीक है or three tails three tails आए तो hanif जीच जाएगा head बनलब ऐसे head सिक्के में head होता है tail होता है question में किरा का तीनों बार तीन एक बार में ही अगर head आजाए तो hanif जीच जाएगा तीन tail आजाए तो hanif जीच जाएगा and the lose is otherwise अवान हार जाएगा अगर यह नहीं आए fine probability hanif will lose the game हमें probability बतानी hanif के हार ने की भी और जीच ने की भी तो देखिए question बहुत इसी है पहले हम देखते हैं तीन सिक्के को गर हम एक सिक्कों को तीन बार उचा लेगे तो क्या क्या सकता है देखिए सिक्के में head और tail होता है तो position देखते हैं सबसे पहले question नहीं किया रागी तीन बार head आजाए तीन को तीन को एक साथ उचा लेंगे तो head head आएगा पहली position ऐसे होगी ठीके यह तीन बार उचाने पर उसमें क्या एगा tail तेल आएगा ठीक को पहली बार उचाने पर head दूसरे में head तीन में हैगा tail तो फिर बार position देते हैं पहले हमहेड था दूसरे में हैड था पोजिशन फोर्थ में क्या होगा कि head आसकता है तेल आएगा ठीके और इसके बाद कौन सी position होगी तेल आसकता है question में head आएगा head आएगा ठीक है फिर इसके बाद कौन सी position होगी tail आसकता है शुरू में दूसरे में भी tail आगा तीसरे में head आएगा last position क्या होगी इसकी tail आसकता है head आसकता है और tail आसकता है ठीक है यह क्या इसकी position हो सकती है कितनी digit हो गई एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ और भी position हो सकती है देखिए head, head, tail, tail head, tail, head, tail देखे ऐसी position हो सकती है कि शुरू में head आजाए tail, tail आजाए तो हमारे कितनी position होगी है आठ एक सिक्र को तीन बार उच्छनने पर यह position हो सकती है पहले में head, tail, tail, tail head, tail, head, tail फिर head, tail, head देखे कोई सी पोजिशन ऐसी नहीं है कि जिसमें सेम आ रही हो बचसर में सेम आ रही देखे दो डिजिट जो है ऐसी दो बार जो पोजिशन ऐसी हो जिसमें head, tail, tail आजाए तीनों में जैसी आई तो यह हनीफ जीतने की probability निकालने पहले हनीफ will win हनीफ की win position क्या है अब जिसमें टोटल डिजिट कितनी है टोटल जो है question में वो 8 है ठीक है तो formula में हिसाब से total नहीं चाहेगा अब यह देखे head, head, tail, tail, tail यह position किती हो गई 2 तो question का answer क्या है 2 by 8 हनीफ win will not win ठीक है हनीफ नहीं जीतेगा कब जब head, tail, tail, tail ना आया head, tail, tail तो समय question में लिखावा था कि यह दोनों position आगे तो वो जीत जाएगा यह position यह तो हार जागा था ऐसी कितने बहुत चांसे से जो हार ने के ठीक है एक position तो ही हो गई एक position यह हो गई एक यह हो गई एक यह हो गई एक यह हो गई तो position बिलाएगे कितने होगी खोशन में 1, 2, 3, 4, 5 और यह 6 तो इस कांसे क्या है 6 by 8 ठीक है एक किसी चीज की position है हांड ने की तो 2, 3, 6, 2, 4, 8 तो इस कांसे क्या है और 3 by 4 यह हमारे क्या था प्राब्लेटी के आंसर ठीक है अगर हमारे वीडियो अच्छे लगी तो आप लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन दबाना न भूलिए ठीक है धन्यवाद